हेलो एवरीवन मैं वंदना आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल इंडियान फूटी-फूटी पर आज मैं आपके लेकर आई हूँ काले तिल और गुड की एक ऐसी रेसिपी जिसको खा के आपके बच्चे बोलेंगे मम्मी यह बहुत ही ज्यादा टेस इस तरीके की मैंने आज काले तिल की गचक बनाई है तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना इससे पहले आप मेरे चैनल इंडियन फूटी-फूटी को सब्सक्राइब जरूर कर लें काले तिल की बनाने के लिए मैंने एक काटोरी काले तिल लिये हैं अगर मेज अब इसमें काले तिल हम डाल देंगे और लगवक चा से पांच मिनट तब खुश्बू आने तब हम इसे भून लेंगे तिल से अच्छी खुश्बू आने लगी है और यह थोड़े फूले फूले भी हो गए हैं अब इसी टाइम पर हम अपने डैस का फ्लेम आफ कर देंग प्लेम आन कर लिया है अब इसमें हम जो गुड़ ली थी वो डाल देंगे और इसी स्टेज पर एक शमा देसी घी डाल देंगे इसको मेल्ड होने देंगे जब तक हमारी चाशनी तयार हो रही है उसी समय हम अपनी गजग को बेलने के लिए इस तरीके से किसी पक्तर पर और बेलन पर घी लगा लेंगे इस स्टेज पर हमारी अच्छी से मेल्ड हो रही है इस स्टेज पर हमें कडाई को बिलकुल नहीं छोड़ना है हर तरब से चलाते हुए गुर को हमें इसी तरीके से मेक्स करना है यह देखिए गुड़ हमारी बिल्कुल मेल्ट हो चुकी है इजी तरीके से इसको चलाते रहेंगे जब सारी गुड़ अची से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे टू पिंचेज खाने वाला सोडा तू अशके से मिल्ट करेंगे अब हमारी गुड़ का कलर वो sout does the इस तरीके से पानी में डाल कर चैक कर लेंगे इस तरीके से देखेंगे जब हमारी गुड अच्छे से घड़ कर देंगे और अपने जो तिल हमने पीज करके रखते थे अपने पीज कर देंगे इसमें लाइची पाउडर इसको भी डाल देंगे अब इसको इस तरीके से पत्थर पर रख लेंगे और इसको पतला बेलेंगे इसको हमने जल्दी जल्दी बेल दिया है अब इसके उपर इस तरीके से हम नारियल या जो भी आप लगाना चाहें डेकोरेशन के लिए इस तरीके से लगा दें अब इसको मन चाहे शेप में कट कर लेंगे मैं इस मोल्ड से कट कर रही हूँ यह देखिए मैंने इस शेप में इसको कट कर लिया है अब इसी तरीके से सारी गजग कट कर लेंगे वाव यह देखिए हमारे काले तिल की गजग बनकर तयार हो गई है काला तिल हमारे बालों के लिए और हमारी आखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये गजग सर्दियों में मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा मेरे चैनल इंडियन फूटी फूटी को सबस्क्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें नोटिफिकेशन पाने के लिए आप वेल आइकन जरूर दमाएं थैंक्स फार वाचिंग